हाय फ्रेंड वेलकम बैक और आज के हम बात करने वाले हूँ class tenth acid base and salt के important question के बारे में इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। और मैं आपको बताने वाला हूँ कि बोर्ड एग्जाम में आपके क्लास टेस्ट में आपके हाफ ईयरली हो उसमें किस तरीके के आपके क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड। तो गाइज़ एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर आप चैनल पर जाओगे तो चैनल पर काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ है जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, जिससे मैंने important question ऑलरेडी स्टार्ट कर दी है सीरीज़। तो आप चैनल पर जाओगे तो आपको important question की सीरीज़ मिल जाएगी। प्लस यहाँ पे आपको वन शॉट भी मिल जाएगा एसिड बेस एंड सॉल्ट से रिलेटेड, जिसमें मैंने हर एक चीज़, हर एक इक्वेशन, राइट, हर एक रिएक्शन सारी अच्छे से करा रखी है। तो एक बार आप जरूर जाकर चेकआउट करना। और अगर आप ये वाली वन शॉट देख लेंगे तो आपको important question, ठीक है, ईजिली समझ आ जाएंगे और एग्जाम में फुल मार्क्स आपके आ जाएंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं गाइस कि एसिड बेस एंड सॉल्ट से सबसे पहले किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो गाइस चैप्टर में आप चैप्टर के नेम से पता चल रहा है एसिड बेस एंड सॉल्ट। तो गाइस चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बार आपको एसिड क्या होता है, बेस क्या होता है, इसके बारे में आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि इससे रिलेटेड कभी-कभी डिफरेंसेस पूछ लेता है एग्जाम में कि एसिड और बेस के बीच का डिफरेंस क्या होता है, राइट। सबसे पहली बात तो ये हुई। नेक्स्ट बात करते हैं कि गाइस यहाँ पर इंडिकेटर के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है। सबसे फेमस इंडिकेटर जो है वो है आपका लिटमस पेपर। तो लिटमस पेपर से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है काफ़ी बार, या फिर डायरेक्ट नहीं पूछते, कभी-कभी ये पूछते थे कि एक गैस लिबरेट हुई है, उसने लिटमस पेपर को जो है वो रेड से ब्लू कर दिया है, ठीक है, तो वो आपका कौन सा आ, या फिर वो गैस जो है वो एसिडिक या बेसिक गैस है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आ जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि लिटमस पेपर जो है वो कैसे बेसिक में कैसे चेंज होता है और एसिड में कैसे चेंज होता है। मिथाइल ऑरेंज और आपका फिनोप्थिलिन, ये टेस्ट आपको दोनों पता होने चाहिए, मिथाइल ऑरेंज, फिनोप्थिलिन और लिटमस पेपर के टेस्ट, राइट। इतनी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है काफ़ी बार। ओके, तो गाइज नेक्स्ट बात करते हैं acid bases in a laboratory. मैं बात बताऊं केमिकल रिएक्शंस के बारे में, तो आपको पता होना चाहिए कि जी स्ट्रॉन्ग एसिड के एग्जाम्पल क्या होता है, कुछ एग्जाम्पल याद कर लेना, और वीक एसिड के कुछ एग्जाम्पल याद कर लेना, एग्जाम में बहुत आते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड आपको चार पांच एसिड दे देंगे, बोलेंगे कि स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है और वीक एसिड कौन सा है, ठीक है। तो आपको वहाँ पर स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड के बीच में डिफरेंस क्या होता है और इनके एग्जाम्पल क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए। Strong acid, strong base, weak acid, weak base के बारे में आपको पता होना चाहिए। ऑलफैक्टरी इंडिकेटर कभी-कभी पूछ लेता है, इतना ज़्यादा नहीं आता, बट हाँ जो नेचुरल इंडिकेटर है या लिटमस पेपर है, फिनोप्थिलिन है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको अच्छे से करना है। एक्टिविटी आपको एक बार ये वाली गो थ्रू करनी है, वनीला एसेंस वाली। <clears throat> नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर आ, ये वाली एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड ये वाली रिएक्शन, ठीक है, ये काफ़ी बार एग्जाम में आई हुई है और most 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 important reaction है, मोस्ट मोस्ट important reaction है। तो ये वाली रिएक्शन आपको अच्छे से गो थ्रू जरूर करके चलनी है। ये क्या है, यहाँ पर बेस और यहाँ पे आपका मेटल रिएक्ट कर रहा है, तो यहाँ पर सोडियम जिंकेट बन रहा है, सॉल्ट बन रहा है और यहाँ पर हाइड्रोजन गैस आपकी रिमूव हो रही है, ठीक है। कभी कभी ये पूछा था कि जी लाइम वाटर से हमने कार्बन डाइऑक्साइड पास करी है तो क्या बनेगा, तो ये वाली रिएक्शन तो इंपॉर्टेंट है और एक ये वाली रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सोडियम कार्बोनेट के साथ एच सी एल या मेटल कार्बोनेट के साथ एच सी एल एसिड का आपको रिएक्ट करा है तो कौन सी गैस निकलेगी, कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। या फिर ये बोल देते हैं कि एक गैस निकले, उसने जलती हुई कैंडल को बुझा दिया, एक्सटिंग्विश कर दिया, तो कौन सी गैस है, डेफिनेटली आपको पता है वो कार्बन डाइऑक्साइड है। तो इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं काफ़ी बार। नेक्स्ट बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं ये न्यूट्रलाइजेशन Reaction, ठीक है, ऑलरेडी फेमस Reaction है बहुत ज़्यादा। Acid plus base give salt and water, ये वाली आ, आपको Reaction होनी चाहिए। One of the most famous example आपको ये रहा, N A O H plus H C L gives N A C L plus H two O. तो इस टाइप की Reaction, ये वाली Reaction आपको जरूर करनी है। नेक्स्ट बात करते हैं, ऐसा चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपको करना है और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेकंड आपको करना है। देखो मैं एक्सटिंग्विश वाला बता रहा था ना वो, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको करने हैं। तो मैंने कुछ क्वेश्चन आपको बताए जो कि इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो गाइज मैं ऑलरेडी आपको बता ही रहा था कि वीक एसिड और वीक बेस का आपको थोड़ा आइडिया लगना चाहिए कि वीक एसिड क्या होता है, वीक बेस क्या होता है। या फिर ये पूछेंगे कि एक ग्लूकोज का सोल्यूशन है, ठीक है, ग्लूकोज का सोल्यूशन है, तो क्या उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास होगी या नहीं, और अगर पास नहीं हो रही है तो उसका रीज़न क्या है, ठीक है। तो ये चीज़ पूछ लेते हैं कि ये बोलता है कि ग्लूकोज में भी एच है, या फिर अगर मैं आपको बताऊँ अल्कोहल में भी एच होता है, ठीक है, C two H five O H. तो बट ये हमारे वीक एसिड है, तो वीक एसिड क्यों है, तो वही मैं आपको बता रहा था कि वीक एसिड का आपको आइडिया होना चाहिए। वीक एसिड क्या होता है, वीक बेस क्या होता है, तो ये चीज़ें आइडिया होनी चाहिए आपको। आ, उसके लिए आप ये चीज़ें पढ़ सकते हैं तो आपका आइडिया लग जाएगा वीक एसिड और वीक बेस के बारे में, ठीक है, ओके। तो गाइज अब आप यहाँ स्टार्ट करते हैं फर्दर आगे। अ, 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 ओके, आ, एक क्वेश्चन बनता है यहाँ पर डाइल्यूशन से। डाइल्यूशन क्या होता है और कंसंट्रेटेड क्या होता है, ठीक है। कंसंट्रेटेड क्या होता है, देखो डाइल्यूशन क्या होता है, जब हम पानी ऐड करते चले, चले जाते हैं किसी भी चीज़ में, ये, ये हमारा सपोज करो एच सी एल है, ठीक है, इसमें हम पानी ऐड करते चले जा रहे हैं वाटर, तो जब हम वाटर ऐड करते जा रहे हैं वो डाइल्यूशन हो गया, मतलब वहाँ पे कंसंट्रेशन घट रही है पर वॉल्यूम। अब कंसंट्रेशन क्या होता है, कंसंट्रेटेड क्या होता है, जब हम उसमें एसिड ऐड करते जाते हैं तो पर, पर वॉल्यूम एसिड या बेस की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है, ठीक है, तो वो है आपका कंसंट्रेटेड। तो क-, ऐस, अ, ये इसमें आपको थोड़ा आइडिया लगना चाहिए कि कंसंट्रेटेड क्या होते हैं या आपका डाइल्यूशन क्या होता है। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ से क्वेश्चन एज सच नहीं आता, बट ये कहता है कि, अ, डायरेक्ट एसिड जब आप पानी में मिलाओ तो वो धीरे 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 वो आपका, ठीक है, अ, आपको, अ, चम्मच से घोलना चाहिए, ठीक है, धीरे धीरे मिक्स करना चाहिए। तो क्यों होता है उसके लिए ये वाला इंपॉर्टेंट, क्योंकि एक्सोथर्मिक Reaction होती है। एसिड को पानी में डालना एक हाईली एक्सोथर्मिक Reaction है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो डाइल्यूशन वही मैंने अभी आपको बताया कि डाइल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन आता है। वन शॉट में मैंने सारी चीज़ें बता रखी हैं, वन शॉट देख लेना। ओके, यहाँ Important question है एक ये है, थर्ड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार आ चुका है। एक क्वेश्चन यहाँ पर फिफ्थ है और एक सेकंड है, ये क्वेश्चन जरूर करना है आपको, most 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 important question है। पीएच से रिलेटेड क्वेश्चन आता है और जनरली जो पीएच से रिलेटेड क्वेश्चन आता है वो आपका आता है डाइजेस्टिव इन पीएच, ठीक है। आपका एंटासिड लेने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ये डाइजेशन वाला क्वेश्चन जरूर आता है पीएच का, ठीक है। और एक पीएच का आता है टूथ डिके वाला, पीएच से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, बट ये वाला तो पीएच इन डाइजेस्टिव सिस्टम तो जरूर अच्छे से पढ़ लेना, ये वाला, ये तो बहुत आता है, ठीक है। टूथ डिके में पीएच यूज्ड, ठीक है, uh, कैसे पीएच चेंज होने से टूथ डिके होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ब्रश करने से क्या होता है कि वो जो बैक्टीरिया, जब हम कुछ मीठा खाते हैं तो मीठा खाने के बाद क्या होता है, वहाँ पर कैविटी होनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि जो बैक्टीरिया होता है वो एसिड छोड़ना स्टार्ट कर देता है टीथ में। तो एसिड जो होता है, जो हम टूथपेस्ट करते हैं तो जो पेस्ट होता है वो बेस होता है, है ना। तो टूथपेस्ट और दोनों एसिड मिलकर ना ये न्यूट्रल बन जाते हैं, तो ये न्यूट्रलाइजेशन Reaction बन जाती है यहाँ पर ना। तो एसिड एंड यहाँ पर sorry salt and water form हो जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं question number second is highly important, question number fourth is highly important. तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से कर कर जरूर चलना है, जरूर जरूर जरूर, ठीक है। नेक्स्ट फैमिली ऑफ सॉल्ट के बारे में बात करते हैं, तो ये वाला ब्राइन सॉल्यूशन, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट Reaction है बहुत ज़्यादा, ये कर लेना और भैया ये वाला ज़रूर कर लेना, क्योंकि ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है और ये पूरा प्रोसेस आपको पता होना चाहिए, क्लोरअल्कली प्रोसेस, ठीक है। तो ये प्रोसेस आपका इंपॉर्टेंट है, तो इनको अच्छे से पढ़ना भाई, बहुत अच्छे से इंपॉर्टेंट। ये तो मतलब रट जाना है, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड की जो फॉर्मेशन होती है ना, ये तो रट के जाना है एग्जाम में अच्छे से। ये मैंने अपनी वन शॉट में पूरा बताया हुआ है, जाकर वन शॉट चेक कर लेना। ब्लीचिंग पाउडर की बस ये Reaction पढ़ लेना और इसके यूजेस भाई सभी पढ़ो ना, तो उसके यूजेस जरूर पढ़ो, एक दो एक यूजेस तो आपको पता होना चाहिए, मतलब मैं तो कह रहा हूँ दो पता होना चाहिए, पर एक तो पता होना ही चाहिए, लिख देना यूजेस, ठीक है। यहाँ से यूजेस आपको पता चल जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं, baking soda is highly important, ये वाली Reaction is most important, बहुत आती है बेकिंग सोडा की Reaction बहुत आती है, बहुत ज़्यादा सीरियसली। वॉशिंग सोडा भी हाईली इंपॉर्टेंट है सीरियसली, मतलब इनमें कंपटीशन रहता है, कभी बेकिंग सोडा जाता है, कभी वॉशिंग सोडा जाता है, और बेकिंग, बेकिंग सोडा की फॉर्मेशन भी पूछ लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं बात को बताऊं कि बेकिंग सोडा की यूजेस क्या है, फॉर्मेशन क्या है, बेकिंग पाउडर की फॉर्मेशन पूछ लेते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो ये आपको कर के जाना है। नेक्स्ट यूजेस इसके कभी-कभी आ जाते हैं, पर बेकिंग सोडा के यूजेस बहुत आते हैं। नेक्स्ट ये वाली Reaction is one of the highly important, plaster of Paris आता ही आता है, तो भैया प्लास्टर ऑफ पेरिस तो जरूर करके जाना है, और ये वाली Reaction तो बिल्कुल रट के करना, क्योंकि प्रीवियस ईयर में आई हुई है ये वाली Reaction, ठीक है। ये C S O four dot half S two O plus one whole one by two S two O give C S O four plus two S two, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये वाली Reaction आपको जरूर अच्छे करके जानी है, और यूजेस तो सबके करके जाने हैं, यूजेस तो सबके दो दो एक एक दो दो करके जाना है। Question number first is highly important, Equation plaster Paris is highly important. Third, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। हम्म, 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 और सेकंड, ठीक है, मतलब ब्लू बॉक्स तो आपको करके जाना है, जो मैं टिक करा रहा हूँ वो तो करनी करना है। That is that is that is most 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 important. Okay जी, आगे बात करते हैं। न्यूट्रलाइजेशन Reaction इंपॉर्टेंट है, और यूजेस मैंने आपको बता दिए ऑलरेडी इंपॉर्टेंट है। Why acid not show acidic behaviour in absence of water, क्योंकि वो जो आ, आपका एसिड होता है वो ब्रेक डाउन होता है पानी में और वो एच प्लस आयन छोड़ता है। एच प्लस छोड़ने का मतलब है कि वो एसिड है। ये ऑलरेडी मैंने चीज़ें बता रखी है। और बेस होता है तो वो आपका क्या होता है, ओ एच माइनस आयन छोड़ता है। जब तक आयन ब्रेक नहीं करेंगे तब तक वो वहाँ पर उसकी पता नहीं चलेगा कि वो एसिड है या बेस है। ये वाला क्वेश्चन is highly important, ठीक है। आ, देखो ये भी मैं बताता हूँ क्वेश्चन नंबर सिक्स, अल्कोहल और ग्लू-, ग्लूकोज के पास हाइड्रोजन है बट वो एसिड नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि वो हमारे जो है वो वीक, बिल्कुल बहुत वीक एसिड है, मतलब आ, कह सकते हैं या तो एसिड ही नहीं है, है तो बहुत वीक एसिड है, बट उनको एसिड की कैटेगरी में नहीं लेते हैं क्योंकि उनमें एच प्लस आयन जो है वो ईजिली ब्रेक डाउन नहीं होते हैं, ईजिली डिसोशिएट नहीं होते। अगर मैं एच सी एल की बात करूँ तो एच प्लस सी एल में टूट जाता है, बट अगर मैं बात करूँ ग्लूकोज की C six H twelve O six that are not easily break down. तो ये इस तरीके के क्वेश्चन आपको जरूर करना है एग्जाम में। I hope आप इन क्वेश्चन को अच्छे तरह से कर रहे होंगे और, अ, डेफिनेटली आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन करोगे तो आपको फ़ायदा मिलने वाला है। तो गाइस, अ, अगर आपको कोई भी नेक्स्ट चैप्टर चाहिए तो प्लीज़ let me know, हम नेक्स्ट चैप्टर लाने की कोशिश करेंगे। और आप चाहते हो कि भैया एक, अ, ये, अ, एक तरीके का सिक्स मंथ प्लान और हमें बता दो कि हम 10th में कैसे 95% स्कोर करें, तो that will be very soon. तो बस ये क्वेश्चन आप कर लेना, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है, अच्छे से करके जाना, कोई भी इशू वाली बात नहीं है। नेक्स्ट वीडियोस में मिलते हैं। Thank you so much, bye bye, take care, good bye, see you soon the next video.